बहुत ही जरूरी सुचना है बेर कॉर्शिंग विश्व भी द्याले के ऐसे छात्र जो असना तक पार्ट टू का एक्जाम दे रहे हैं उनके लिए बहुत ही जरूरी सुचना है इस वीडियो को लाइक करके तमाम दोस्तों के पास सियर जरूर कीजिगा क्योंकि आपका एक पेपर को अस्थागित कर दिया गया है किस डेट को आपको अपने एकजाम सेंटर पर नहीं जाना है किनको एकजाम देने उस दिन नहीं जाना है यह जान लिजे इस वीडियो के माद्यम से क्योंकि आपका एक दिन का जो पीपर है अस्थगित कर दिया गया है उसको अगले दिन लिया जाएगा देखिए कौन सा डेट का परिच्छा रद किया गया है यहाँ पर देखिए जो आपका 30 तारीक को यहाँ पर देख सकते हैं 30 तारी को जो लिखा गया है 30 तारी के सामने बोतनी है music है first shift में और second shift में math exam है science और art क्या है तो यदि आपका 30 तारी को exam है बोतनी सबसीडरी में यदि है यदि music आपका सबसीडरी में है और math यदि है science और art त्वाले जहात रोगा यदि आपका सबसीडरी में मैथ है, सबसीडरी में बोटनी है और सबसीडरी में म्यूजिक है तो यानि कि 30 तरीक जो एकजाम है रद कर दिया गया है अब यह एकजाम कब होगा? यहाँ पर जनरल पास कोर्स में नहीं है सिर्फ सबसीडरी वाले छात्र बोटनी म्यूजिक मैथ साइंस आर्ट का जो मैथ होता है और बोटनी म्यूजिक का एक्जाम 30 तारीकों नहीं होगा ये एक्जाम अब 4-8-2022 के बाद होगा नया डेट जारी होगा आपको हम बता देंगे क्योंकि ये एक्जाम हमको जहां तक लग रहा है कि 5 तारीकों आप देखना पड़ेगा कि 5 तारीकों कौन सा दिन पर रहा है अब 5 या 6 को आईए आपका नोटिस आजाएगा कि आपका एक्जाम आजाएगा क्योंकि ये नोटिस कल या आज ही रात तो रात या कल सुबह आपको देखने को मिलेगा कि 30 तारीका जो एक्जाम है कब होगा लेकिन होगा तो 4 तारीके बाद ही होगा तो ये बहुत ही जरूरी खबर है असना तक पाट्टू कैसे छात्र जो उनका एक्जाम 30 तारीकों है उनका उस दिन पेपर नहीं होगा बाकी छात्रों का एक्जाम एक तारीकों होगा, दो तारीकों होगा, तीन तारीकों भी होगा, जैसे स्यूडूर है, वैसे एक्जाम होते रहेगा, शिर्फ जिनका एड्मिर कार में 30 है, उनका एक्जाम उस दिन नहीं होगा, उनके लिए एक निया डेक्ट जारी होगा, जैस जैसे फर्स्ट शीव्ट में अगले तारीक को होगा जैसे सकेंड शीव्ट में वैसे सकेंड शीव्ट में अगले तारीक होगा यह बहुत ही बड़ी हृषज सेर दीजै सभी छातरों के बिच तपटके लिए वायन ठेक केर